वक्तितों पर आपके बार वो गुर्डन कार देती है लेकि आपती स्किन टॉन बहुत ही अजीब सी डार्क जली हुई और मुझाई हुई हो जाती है तो आज आपको मैं बताऊंगी कि नच्छर टीके से आप अपनी स्किन की ब्लीचिंग किस तहां से कर सकते हैं अपनी स्किन टॉन किस तहां से लाइक कर सकते हैं अपना चेहरा किस तहां से फेर कर सकते हैं अपनी स्किन टॉन लाइक कर सकते हैं और बजारी क्रीम की वो चलन और संसनाहर से किस तहां से बच सकते हैं तो इसमें सबसे पहला तरीका है कि आपको चाहिए फ्रेश लेमन जूस, टीन खाने के चमच और टर्मारिक पाउडर यानि के हल्दी पाउडर आपको चाहिए एक खाने का चमच त्रीका इसमालिया है कि आपने इंड़र्णों पुर्णो मिनट पीड़ दो क मिक्स करना है और अपने पूरे चीज़ करना है। ये क्ज़ता हैं, कर दिना मिनट ररा एक योगर्ट। इसमें आपको चाहिए होगा आधा चाय का चमच एक खानी का चमच दहीं था और इसमें आधा चाय का चमच लामन जूस में डालना है प्रीका इसमाल यह है कि आपने इसको छोटी प्याली में लेनी है छोटी प्याली उसमें आपने चमच दहीं डाली हाफ चमच लामन जूस डाला आपने इसको छी तहां से मिक्स किया और अपने चहरे पर पूरे चहरे कर आपने इसको छी तहां से अपलाई करना है अपने चहर के लिए तो अपनी चेहरे के साथ साथ अपनी जरूर अप्लाई करें अपनी जरूर अप्लाई करें अपनी चेहरे के साथ साथ अपनी जरूर अप्लाई करें तो कोई भी मास्क कोई भी आप क्रीम अप्लाई करते हैं अपनी चेहरे पर तो साथ में अपनी जरूर अप्लाई क और कोई भी मास्क या कोई भी आप फेस पैक लगाने का बेस्परी करिये है आप एक चोटा ब्रश ख्रीद में बगार से जोके बहुत ही नॉर्मल रेजनेरिबर प्राइस में लिल जाता है अच्छी तरह से अपने चेहरे पर अप्लाइ करें कोई भी मास्क या कोई भी क्रीम जोके एक बसपरी का है लगाने के लिए तो आपने ये मास्क अपनी चेहरे पर लगाया यूगर्ट और लेमन का और आपने इसको छोड़ दिना है 15 मिनिट के लिए 10-15 मिनिट मैंसे इस निये हैं इसूदक पेंड होट की और इसके फिलने मांश के फिलने फऴर हाई ने तो ही ऐफ मेंड हनी और ही थैज़ानें i. पाए कीक्षा फाल यु और य। तो इस तरीके के लिए आपको जून चीदों की जूए होगी उसमें आपको चाहिए टमाटर का गूदा, दो खाने की चमच, उसमें आपको चाहिए बेकिंग सोडा, आधा, चाय का चमच, और हनी चाहिए शहर चाहिए आपको एक चाय का चमच, दो खाने का चमच टमाटर का लिए पर उपस चलगा उतारा और इसको आपनी blender में blend कर लेना है उसकी paste बन जाएगी तो आप दो चमच दो वाला पेस्ट ले लिए लिए लिक वुद्धा लेने जो उसकी पल फूल लिए और उसमें आपने डालना है हाफ चाय का चाह का चमच बेकिंग सोड़ा और एक चाय क इसको आपने अच्छी तहां से मिक्स कर लेना है और अपने चेहरे पर अच्छी तहां से लगा देना है और इसको आपने पांच मिनिट के लिए अपनी चेहरे पर लगा रहे लेना है और पांच मिनिट लगा रहेने से पहले आपने एक काम कर ला है कि जब आपने अपनी चेह पर पांच मिनिट के लिए छोड़ देना है और पांच मिनिट बाद आप अपने फेस को नॉर्मल वाटर से वाश कर सकते हैं इसको ड्राय करने और अपनी स्किन टॉन इवन करने तो यह आज आपको मैलेजी प्ले भी टीम तरीके बताएं इस नाच्छल तरीके से अपनी स्किन टॉन इवन करने का ब्लीच करने का तो यह तरीका आप इनमें से कोई भी तरीका आजमाएं और हफ़ते में दो दफा इसको तो जरुर रस्पाल करें, इससे आपकी स्किन टोन इवन हो जाएगी, आपकी स्किन नेचल ट्रीके से बीच हो जाएगी, और आपका चेहरा ग्लो करने लगेगा, और शाइन करने लगेगा, तो फ्रेंड्स, यह थी हमारी आज की बहुत ही असान और सस्किसे कि नावूद करती हूँ, आपको पसंद आई होगी, और आपके लिए ज़ूर नावूद कार साबित होगी, अगर आप मजीद वीडियो देखना चाहते हैं, मजीद कुछ जाना चाहते हैं, तो नीचे दिये राइड बटन को, सिब्सक्राब जाले बटन को क्लिक करना मत भूलें, मेरी वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलें, मुझे एपिशेट करते रहे हैं, अपनी दोओं में याद रुखें, अपने फ्रेंज के साथ शेयर करें इतनी मेहना से वीडियो बनाई है, एक लाइक तो बनता है ना, और दूसरा ये कि आप हमें इतनी बड़ी दुनिया में दुबारा कैसे दूनेंगे, तो इसका हल ये है कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब ड़ीजिए, और इस चैनल के आइकन को क्लिक कर दीजिए, इस त